दोस्तों, ये है TG113 Bluetooth speaker, जो ब्लूटूथ स्पीकरों में सबसे ज़्यादा पॉपुलर स्पीकर है, और ये है इसका motherboard. दोस्तों, कुछ समय पहले तक ये motherboard अलग से अवेलेबल ही नहीं था, या कुछ साइट पर अवेलेबल था भी तो काफ़ी महंगा था, लेकिन अब ये आसानी से अवेलेबल है। ये आपको कहाँ से और कितने का पड़ेगा, इसको अपने स्पीकर में फिट करने में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं और उनका क्या सॉल्यूशन है, इस वीडियो में मैं आपको ये सारी बातें बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Ashoka Tech। तो चलिए शुरू करते हैं। TG113। दोस्तों, वैसे तो ये स्पीकर पूरी तरह से रिपेयरेबल है, इसकी repair पर मैंने बहुत सारी वीडियो भी बनाई हुई है। फिर भी अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जो repair ना हो पाए, या कोई नॉर्मल इंसान जिसको इलेक्ट्रॉनिक्स की ज़्यादा नॉलेज नहीं होती, तो अब उनको भी कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब ये motherboard मार्केट में अवेलेबल हो गया है। तो अब आप अपने स्पीकर को खुद ही ठीक कर सकते हैं, इसके लिए आपको किसी repair शॉप पे नहीं जाना पड़ेगा। लेकिन इसको बदलने में कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है, वरना आपका ये नया motherboard एक सेकंड में डेड हो सकता है। सबसे पहले इसके प्राइस की बात करते हैं। दोस्तों, होलसेल मार्केट में ये 70 से 75 रुपए में अवेलेबल है। ये प्राइस थोड़ा ऊपर या नीचे होता रहता है। यहाँ पर दोस्तों मैं एक बात क्लियर कर दूं, होलसेल रेट से मेरा मतलब है यहाँ पर आपको 50 से 100 पीस लेने होंगे। बाकी अगर रिटेल में एक पीस की बात करें तो ये आपको 120 रुपए से 150 रुपए के बीच आसानी से मिल जाएगा। बाकी आपकी लोकल मार्केट पर डिपेंड करता है कि वहाँ क्या रेट होगा। ऑनलाइन पर यह आपको थोड़ा महंगा ही पड़ेगा, आप चाहे जिस मर्जी साइट पर देख लीजिए। मैंने अपनी साइट पर इसका प्राइस 100 रुपये रखा है। 59 शिपिंग चार्ज के साथ ये आपको 159 में पड़ेगा। कैश ऑन डिलीवरी के लिए आपको और उनचास रुपये पे करना पड़ेगा, इसलिए मैंने कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन नहीं रखा है। वैसे मैंने कई और साइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और उनमें से कई साइट पर सीओडी का ऑप्शन भी है, आप चाहें तो उन साइट पर भी ऑर्डर कर सकते हैं। दोस्तों, भले ही मैं ऑनलाइन सेल करता हूं, पर मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, कोई भी प्रोडक्ट जहां तक संभव हो सके आप अपनी लोकल मार्केट से ही परचेज करें। अगर कोई प्रोडक्ट आपको वहां ना मिल पाए या कंपैरिजन करने के बाद भी आपको लगे कि प्रोडक्ट ऑनलाइन सस्ता पड़ रहा है, तभी आप कोई सामान ऑनलाइन खरीदें। अब देखते हैं दोस्तों इसे अपने स्पीकर में फिट कैसे करना है। दोस्तों, ये स्पीकर दो टाइप के मार्केट में आए हुए हैं, एक ये जिसमें तीन कनेक्टर होते हैं, एक बैटरी का और दो ये स्पीकर के, और दूसरा ये जिसमें बैटरी का एक कनेक्टर होता है और दोनों स्पीकर के कनेक्शन को मिलाकर एक ही कनेक्टर लगाया गया होता है। ऐसे ही पहले जो board आ रहे थे उनमें स्पीकर के लिए दो कनेक्टर लगे होते थे, लेकिन अब जो board आ रहे हैं उसमें स्पीकर के लिए एक ही कनेक्टर लगा होता है। वैसे दोस्तों इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि board पर एक कनेक्टर लगा है या दो, अगर एम्पलीफायर आईसी एक ही है तो दोनों स्पीकर एक ही आईसी से चलने हैं, फिर चाहे दोनों के कनेक्शन कनेक्टर से पैरेलल हो या कनेक्टर से पहले ही कनेक्शन को पैरेलल करके एक ही कनेक्टर लगा हो। तो अगर आपके Bluetooth speaker में दो कनेक्टर लगे हों और board पर एक ही कनेक्टर हो तो आप दोनों स्पीकर के कनेक्शन पैरेलल जोड़कर एक ही कनेक्टर पर जोड़ दें।
दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर ये उल्टे हुए तो आपका नया मदरबोर्ड एक सेकंड में डेड हो सकता है। देखिए मेल कनेक्टर में तो ये कंफर्म ही होता है कि रेड कलर की वायर पॉजिटिव होती है, बाकी ये जो दूसरी वायर है ये किसी भी कलर की हो सकती है, ब्लैक, वाइट, येलो, ये नेगेटिव होती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं ये दो बोर्ड दिखाता हूँ। देखिए इस कट के हिसाब से ये कनेक्शन ऐसे लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है बैटरी प्लस माइनस, लेकिन हमारे पास अगर ये वाला बोर्ड हो तो ये कनेक्टर कट के हिसाब से ऐसे लगेगा। अब आप लिखे हुए को देखिए, हमारी पॉजिटिव सप्लाई नेगेटिव पर जा रही है और नेगेटिव सप्लाई पॉजिटिव पर जा रही है। और अगर ऐसे में मैं इस कनेक्टर को लगा देता हूं तो ये दोनों आईसियां तुरंत खराब हो जाएंगी। तो इस केस में हम क्या करें दोस्तों, इसका सॉल्यूशन बहुत ही आसान है, बस हमें इस कनेक्टर को निकालना है और पलट कर लगा देना है। देखिए अब पॉजिटिव से पॉजिटिव और नेगेटिव से नेगेटिव मैच हो गई है। दोस्तों अब आती है इस बोर्ड को फिट करने की बारी। दोस्तों अगर आप इन दोनों बोर्ड को ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि इनमें थोड़ा सा अंतर है। देखिए इस वाले बोर्ड में चार्जिंग सॉकेट इस साइड में है और इस वाले में इस साइड में है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ। दोस्तों छह महीने पहले तक जो TG113 स्पीकर आते थे उनमें ये वाला बोर्ड यूज होता था। अब आजकल जो TG113 आ रहे हैं उनमें ये वाला बोर्ड यूज होता है। अब बात यह है कि ये वाला जो बोर्ड है ये अवेलेबल नहीं है, ना ऑनलाइन ना ऑफलाइन, और कहीं किसी साइट पर अवेलेबल है भी तो वो बहुत महंगा है, वही पहले का लिस्ट किया हुआ है। जबकि ये वाला बोर्ड आसानी से अवेलेबल है, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी, और वो भी काफ़ी कम प्राइस में। तो जो पहले वाले स्पीकर हैं अगर उनका बोर्ड खराब हो जाए तो अब ये वाला बोर्ड मिलेगा। तो बहुत से लोगों को ये नहीं पता कि इस बोर्ड को इस वाले स्पीकर में कैसे सेट करें, क्योंकि मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने मुझसे ये बोर्ड मंगवाए और बाद में इस प्रॉब्लम के बारे में बताया। हालांकि उनको तो मैं व्हाट्सएप पर ही इस सॉल्यूशन को बता चुका हूं। तो मैंने सोचा कि मेरे बायर के अलावा भी ऐसी समस्या बहुत लोगों के सामने आती होगी, तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो बनाई जाए। दोस्तों इसका समाधान तो बहुत ही आसान है, यहाँ पर फर्क सिर्फ होल्स का है। ये होल लंबाई में है और ये होल राउंडेड है, जबकि हमें ये वाला होल राउंडेड चाहिए और ये वाला लंबाई में चाहिए। इसके लिए आप बोर्ड को ऐसे उसकी जगह पर होल्ड करें। हम यूएसबी वाले सॉकेट से ये आइडिया लगाएंगे कि इसकी सही पोजीशन क्या है। मतलब यूएसबी सॉकेट के चारों तरफ इसके होल में बराबर जगह बचनी चाहिए, वही हमारी सही पोजीशन है। अब सामने की साइड से हम देखेंगे कि किस सॉकेट के लिए हमें कितनी ट्रिमिंग करनी है और मार्कर से निशान लगा लेंगे। अब किसी सर्जिकल नाइफ या पेपर कटर की मदद से इन होल्स को ट्रिम करेंगे।
देखिए, अब हमारा board बिल्कुल प्रॉपर फिट हो गया है। वैसे तो ट्रिमिंग बहुत ही मामूली है, जो ज़्यादा दिखाई नहीं दे रही है। वैसे भी इसके सामने हमेशा ये रबड़ का कवर ढका रहता है तो ये ट्रिमिंग ज़्यादा अजीब नहीं लगेगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही ऐसी यूजफुल वीडियो मिलती रहेंगी। अच्छा दोस्तों, अगली वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।